समन्य समन्य कुरा हर हुँँचन जो हमें बुजेंवों भने कथा सुन्न अजे दरी आनंद आउँच क्या मैं लिया हुआला अब आजबाट बारं बार हात माथी गरेर जाय भननू हात माथी गरेर ताली बजाऊनू भन चो दिन दी नहीं भनने गर चो दिन मां दुई चार फटक मां भने नहीं रहां चो तेसका बने हरे कारण हरुचन धेरे कारण हरुचन हात माथी नहीं गरेर कीन जाय भननू परशता हात माथी नहीं गरेर कीन ताली बजाऊने तेरे युटा कारण हरुचन, प्रतेक दिन युटा युटा जोडदे जाऊंला, आज युटा सुन्यालनूस यो भावरुपी सागर छा युटा माननो साधर्ण तया, कोई नदीमा डुवेको व्यक्ति हुँच युटा युटा हिड़टे नदी पारगर न लागे कुथियो, नदीमा भेल आयो, बगेर गयो अब उसले अपनो बचाव का लागी के वंचा उरुचंगा गुहार माक्ः हात माथी गरेर अरे बचाओ, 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 मन डूबे, मन मरना आटे, मन भगे, मलाई बचाओ, वनेरा हाथ माहती करे रहा, संसार का व्याक्ति हरुशंगा उसले गुहार माखशा, माखशा की माखदे ना? तिस्ते जे माननों होस, हामी पनी यो भवरुपी सागर मा चुरुलूम मा डूबे काशों। लाट पार तर नक लागी भगवान संग गुहार मागने हो, हात माथी कारे रहे राधे, हे क्रिश्ण, हे प्रब्रम्म प्रमात्म, हामी लाइपने हजुूरले पार लगावनुषं। आप रभू मह जूर को हूँ जुम्झ यो सारा संसार छक्थ थी डिंग खेल हो बीदिनको रभी हाँ बास तवीक सभी भंद पowne हजूर नहीं हुन पासी सम्म हजूर नहीं हुनुंझ लॉए हामें सत्य को सत्य सरूप भगवान को विशय मा हमी जान दे थियू सत्य दानन्द रूपाया सत्य नानन्द रूपाया प्रभो की होनुंच सत्य सरूप होनुच और सवी संसार वने को मिठ्यास ध्या सवान द्या सु सत्य सरूप भनेर जान्दसों एउट भगवान को सत्य सरूप भयो विसे सरूप हरू मद्धेमा अरको क्या सत बंदा चैतन्य, चीत यानी चैतन्य भगवान जड होई न हमी मंदिर को दर्शन गर न गयों भने तो मंदिर को मुर्ति हमी संग सक्षात न बोलना सक्दे न होला तो मुर्ति को कमी होई न हमरो कमी हो भगवान हासन हुन्षा, भगवान खिलन हुन्षा, भगवान कुदन हुन्षा, भगवान हामरो साथी बन्न तयार हुन्षा, भगवान हामरो मित्र बन्न तयार हुन्षा, भगवान हामरो पिता बन्न तयार हुन्षा, तर त्यो भाब हामिमा हुनु परदसा आमिले लेर गाईको साक्षाद भगवान लेत्य भोग ग्रहाण गर्न होंचा ये स्वदा माता मा जस्तो भक्ती हमी मा आउनो परचा भगवान हमी संग सक्खा भाव मा संग संग हिन्न सक्न होंचा भगवान जड होईना अर्जुन मा जस्तो भक्ती आउसन हमी मा गुपी हरुमा जस्तु भाव आउस्ना हामी मा भगवान हामी संद संगे इंडित्य गर्न हुंसा प्रभ्रम्म प्रमात्मा जड़ हुईना चित यानी चैतन्य सुरूप भगवान को रहे कुछ बलू भक्त बत्सल भगवाने को इस ते प्रकार ले साक्षात अनंद सरूप सद्चित अनंद जस्तको नाम स्मरन गरना ले जस्तको भजन गाउना ले जस्तको गुण गान गरना ले भग्त को मन मा अनंद को अनुहुती हुँचा जती सुके टेंशन मा रोमल्य को होज तरह एकके सिन कथा मा आयरा बस्यों भने एकके सिन भगवान को भजन भाय को ठाव मा आयरा बस्यों भने त्यों भक्त को मन मा अंतर आत्म मा अनंद को अनुहुती होंचा बिचार गरनु होला अनुभाव गरेर मात्रे बोलेको शुमाईले जति सुके हजोर लाई टेन्सन होस जति सुके हजोर लाई चीनताले गरसीत हुन होनच तर एककेशिन भगवान को मंदिर मा गाए रप्रभुप्रमात्मा को अगाडि समरफीत भावदले एक कई छिन ध्यान गारेर बसों, भगवान को कथा सुनेर बसों, बस आनंद को अनुहुती हुन्छा। भगवान को सोरूपने आनंद सोरूप छा। तसर्त भगवान लए हमी सत्चिद आनंद रुपाय भनेर भन्य गर्द छों। बुले बक्त वत्सल भगवाने को जए हरे कृष्णा चंद्र भगवान जिद माने चैतन्य स्वरूब भने पनी आनंद श्वरूब भने पनी भगवान ने हुनुँँचे उस संसार मा भगवान वन्द और को कुने शैना हमिला रक्षा गरने वला यो संसार त दुखारूपी संसार हो दुखामा साहत दिने वला त भगवान होनुचे तेही भैर सज्जन विरिंद सचिदानन्द भगवान को आनलाई हमी हरेक समय स्मरन गरों हरेक समय हमी प्रभु प्रमात्म को प्रार्थन गरों अनि तेह सचिदानन्द भगवान भनेरता हमी जानेओं अब तेह प्रभु ले क्ये गरन होन्चे त भगवान को कार्य क्यों क्येका लागी आउन वहेक से संसार मा विश्वद पत्यां दिहे तबे तेह सचिदानन्द भगवान ले सबै भन्द प्रिला यो विश्वक उत्पत्ति गरन होन्चे उत्पत्ति मात्रे होई ना उत्पत्ति आदी हे तबे विदिव्यास्ची कोई वजन छ यहाँ आदी सब्द लगाए रो भन्द चाहान होन्चा भगवान ले विश्वको उत्पत्ति मात्रे गरन होन्चा उत्पत्ति आदी हेतवे सबय बंद पैलात प्रभु प्रमात्मा युटा रूपमा आउनु हुँँछा यो विश्वलाय पैला वनाउनु हुँँछा अनि अरको रूपमा भगवाना आउनु हुँछा फिर यो विश्वको पालन गरनु हुँँछा फिर यह और को रूप में आयरा प्रभ्रम्म प्रमात्माली नहीं यो विश्व को समहार गर्ण हुँँछा तसर्थ वन्नुभय विश्वत पत्या निहें तवे इसता भगवान स्थरे क्रिश्णलाई हामी सवेले नमस्कार गर्णुभय को सवेद्वियासी महराजले अब कसले सोधे हो ओ हो यो संसार्त बड़ा स्वार्थी चा जबसम्मा आफुलाई केही प्राप्त हुँदे न केही गर्णे वाला से न कसले येदी सोधे बने ए हजोर आज फलान ठाओं मां जाओं न सबखे बन्दा पईलो उसको उत्तार आऊं सा त्यहां गर्ण केमिल्च एः हजोर आज वेसो गर्णून त्यों गर्णले हमेलेग के मिल्च त्यों गर्णाले हमेलेग के उपलब दी हुँँँदे भस यो संसार्त स्वार्था कुछ हे वेदवियासी ठीक हाँ ये भगवा श्री कृष्णाय वयमनो ला है। सरी चृष्णाय वयमनों महां। तरह प्रभु लाय प्रनाम गरें, आमिलाय के प्राप्त हुनचत, बंदाखिर ए, विद्य व्यास जी थे महाराजें कहता है। तापत्रय विनासाय, स्री कृष्णाय वयमनमह, व्यक्ति लाए, जीव लाए, मनुस्य लाए, तीनोट प्रकार का ताप हरुले सदै सताय रहेको हुंचारे, कसले कुन तापले सताय को हुंचा, कसले कुन तापले सताय को हुंचा, कसले कुन तापले सताय को हुंचा, कसले कु दैहेक दैविक भोतीक ताप राम राज्य काहू नहीं व्यापा ना शगरे दीन हुन्छ आध्यात्मीक, आधिदैवीक, आधिधो भावतिक ताप भने को की होता सरल भासा मा यहारू सवयीले भुजने भासा मा बननो पर दा आध्यात्मीक, आधिदैवीक, आधिभावतिक ताप भने को तन दुखी, मन दुखी रधन दुखी इतीनोट प्रकार का दुख हरूंच नरे क्या मनुस्यको जीवन मा कसलाई तन को दुख ले सताईको छा तन संपतित प्रसस्त छा प्रतेक दिन छपन भोग वेंजन बनाए रे खाये पनी फुख छा बिहान को नास्त नारन घाट मा अने खाना काष्मंडू मा फेरी दिवसको नास्त पोखरा गएर साजको खाना धन गड़ी गएर माती माती घुमे पनी पोख्षा तर खाने बेलामा डक्टर शायवले मना गरनु भैकुछा दालको पानी सुखा रोटी खायर दिन भिताउनु परेकुछा सरीले साथ दियन धन संपतित छा तन दुखी अरको हुँचा धन दुखी धन दुखी भने को हो खान तक धेरे रुच्छ एदिव खान बस्यो भने एक दुखी किलो चामल लाई कोई साथी चाय देन अनन्दले रुच्छ तरा खाने बेलामस है न दिन भरी जान्ष बिचरा दिन भरी गयर अरकाको निवे कामगरना जान्ष मजदुरी गरना जान्ष पाच साय रुपिया कमायर लियर आउँश अब त्यो पाच साय ले आफुले मिठो मसीनो खाने की शुरा शुरी लाई खुआउने की शुरा शुरी लाई ड्रेस कॉपिक पेंसिल किन दीने की चाड़ पर्ब मनाउने की आउने अथिती हरुको सतकार सेवा गरने की बस तन त ठीक थियो जहां सुतेपनी सजीले निद्रा लाग्षा सुतने ठाउँचाई न तन दुखी होंचा कोई तकोई होंचा मन दुखी मन को दुखा भने को कस्ता होंचा तवन्दा खिरी सामान्य रुपले बुजन परदा योटा बाबा आमा को सपना उन्चारे घर मा सानो बच्चा जन में भने साना इन जन मीने वित्ति के देखे ओड़ा बुभा आमाले सपना देखने अवह इकोंचारे क्या अभोता हमरो घर मा छोर आभ वायो अभोता हमरो घर मा छोरी भैन राम्रो ठाउंमा विवहा गर दिन नाति नाति ना हरू होने शन्, हामी तो बुडा भुडी होने शों, ते तिवेला, अने घर मा जहलंगो हल्लाओं देएं, ती नाति नाति ना खिलार, हामी बसें ला अनेक अनेक प्रकार का सपना हरू देखनु है को हुँँँछ हरी बाबा, आमाले बच्चा जन्मीने दिन और नुसे ही मन को धुखा कसते हुँचा, तिस तो सबना देखना हुँचा तर, छोरू, साने उमिर मा, दस नौ मा, दस मा पढ़ने के हुँ भयो, कुछ संगत मा जान्छा, नर आम्रा व्यक्ति हरु कुछ संगत इसला है मिल्छा, बस दस बार मा पढ़ने, नौ मा, दस मा तिस सपना सबे चकना चोर हुँचा, मन को धुखा, अथवा कुछ संगत मा लागयो, भने को माने न, नर आम्रा व्यक्ति हरु को संगत इसला हुआ, ति बाबा आम हरुको मन मा, खती पीर परला, खती चोट पर्षा, तियो तो परने लाए था हुँचा, तसर्था, कोई मन को दुखी, कोई हुँचान तन को दुखी, कोई हुँचान धन को दुखी, कोई तन दुखी, कोई मन दुखी, कोई धन विन रहंचान उदास, थोरे थोरे सब दुखी, सुखी राम कादा यो संसार मा कोई तन ले दुखी हुन्चन, कोई मन ले दुखी हुन्चन, कोई धन ले दुखी हुन्चन कसे ले भन्न सक्देने यो संसार मा आये पचे मा सुखी चु भनेर, साथी मा हात राखेर भन्न कसे ले सक्देनारे येदि भन्न सक्षन बने, तिनी होरो बन्न सक्षन जोन भगवान का दास बने रोबसे का। यो संसारलाई व्यर्था माने रबसेकाचन, यो संसारलाई मिथ्या माने रबसेकाचन, यो भगवत सत्ता ने वास्तवीक सत्ता हो, यो भगवान ने हमरो वास्तवीक साथी हो, भगवान ने हमरो वास्तवीक मित्र होनों चे बने रजसले माने का होन्चन, तीने हरुने सुख कि शाई नारे ग्या तंदुखी रा मन्दुखी कोई धन्दुखी होले हरी हर भगवाने को ताउनो सब विसे सामी सबे जना मिले रहा यो गुरुकुल कोई अभियान लाए पुरुणापनी गर्णोशा उयो संसार्त कोई तंदुखी रा मन्दुखी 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 रा प्राप्त हुन्सा कथा सुन्न भनेर कान भने केगर नुति कुंडला दानाई गरन भनेर हात भने बाला भिरी केफला मंत्र जपनर गुन्न भनेर जिवर बनिगो नश्वाद का खातिर पर उपकार गरन भनेर योचोला बनिगो स्रिंगार मा केछर इकान हुर बने कासन किसका लागे गीत सुनना लाए वे ना इक कान हुर बने का हुन भगवान को भजन सुनना का लागे कथा सुनना का लागे कुंडल जुंडायर मात्रे रिंग हर जुंडायर मात्रे कान को सुभा हुन दे ना कान को सुभात तब हुँँछ, कान पाउनु को सार्थकत तब हुँँछ, जब हामी भगवान को भजन सुन्छों, जब हामी भगवान का गुडान वाध हरू लाई सुन्छों अनि मोटा मोटा बाला हरू कडार छडाग भीरेरे के एक आम सहीन जब सम्मा हमी दान गर देनों, दान गरना का लागी, भगवान को सिबा गरना का लागी, इह हाथ हरू बने का हुँँछ, इस्ता इस्ता गुरुकुल हरू बनाउना का लागी, इह हाथ बने का हुँछ मंत्र जपनर गुन भनेर जिवरो बनीगो ना स्वाद का खातिर जिवरो के का लागी? मीठो मीठो स्वाद का स्वाद लिना का लागी? ओड़ा? ओड़ा? यह जिवरो बने को सा भगवान को हजन गरना का लागी? भगवान को किरतन गरना का लागी? जवसम्म मानुश्यो मनुश्य देहा हामी हरली लियर आयकाशाँ सज्जन वरिंद। जवसम्म मानुश्य देहा है। हो यो आम्रो गुरुकुल हुआ हमी सबेजना मिलेर बनावनु पर्षा जससले टीवी हेरेर बसनु भएको सा तुरूंत फोन गरनु वला सके संमा बनी देव युटा अभिभाब के सार हम्रो नाम बाट युटा विद्यार्थिले वेद पड़ेको सा विद्यार्थिले हगवत पड़ेको सा युटा विद्यार्थिले विहान वेलकाब गायत्री जपेको सा अखिरे त्यों पुढणेता हमिलाई प्राप्त होने होने ता यदी भगवान ले त्यों सामर्थ दिनों भएको सा वने बनी दियूं अभिभाबक तरह दान वन्ने कुरा ठूलोर सानों हो देना त्यों सामर्थ शाईन वने एक दिन यहां पचासों विद्यार्थी हो रुशन एक कई दिन भायपने मीठो भजन आज आमरो नावबाट गरने शन बट्टु कहरूले एक दिन को भजन भायपने गराय देऊ तुरूंत फोन गरन टेलिविजन को स्क्रीन मा नम्मर दियेको छाई जे सेवा गरना सक्षों तियो सेवा गरों भगवान संग प्रार्थना गरों हे प्रभू हे भगवान साके देखिए हजुर को सेवा गरों ला हजुर को सेवा गरना लाई हजुर को भजन कृतन गरना लाई मलाई कुने शू कहीं आउं देना बस हजुर को वस्तु जो हजुर ले मलाई प्रदान गर नुभाई को छा तीहीं मा हजुर लाई प्रदान गर देशो साकी देखी खुब सेवा बनाउला गरोंला अभिभावक नहीं बन देऊला न सके जे सकींच ते गरोंला हरे सकेता भगवान सेवा गरोंला गरोंला हे सकेता भगवान सेवा गरोंला हे ना सकेत भगवान सरण परोंला प्रेह और निस सकेता भगवान सेवा गरोंला छे हो बतधी आत माथी कर देवा ताली शेवा कर देए प्रेवमा जुन देए जय हो हे खुल पाती हात मले भूजा गरोला खुल पाती हात मले भूजा गरोला भगवान को पूजा गरे सरण परोला शाचकेता भगवान शेवा गरोला शाचकेता भगवान सेवा गरोला ए नासके भगवान सरण परोला ए नासके भगवान सरण परोला